Hi guys, welcome और welcome back to the classes. So guys, आज है हमारी प्रैक्टिस क्लास। सो गाइस, आज हम सीखेंगे पिछले कुछ क्लासेस पे बेस्ड mehndi design लगाना। सो, आज मैं आपको एक mehndi design बनाना सिखा रही हूँ, ब्यूटीफुल सी mehndi design बनाना सिखा रही हूँ और बहुत ही सिंपल तरीके से, क्योंकि वो सारी चीज़ें आप पिछले क्लासेस में सीख चुके हो, प्रैक्टिस कर चुके हो, तो आपको बिल्कुल भी टफ नहीं लगेगी। सो, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं एक mehndi design लगाना। I hope कि आपको काफ़ी पसंद आएगी। गाइज, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए एंड वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है। So guys, without any delay let's get started. So basic design हम स्टार्ट करेंगे फ्लावर से। सो, सबसे पहले मैं बनाऊंगी एक फ्लावर, और फ्लावर बनाना मैं आपको पहले ही सिखा चुकी हूँ और उन्हीं फ्लावर्स में से मैं एक फ्लावर लेकर आज बना रही हूँ डिज़ाइन। एंड गाइज, आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा ये वाला mehndi design और beginners फ्रेंडली है। अगर आप मतलब मेरे क्लासेस से ही सीख रहे हो तो आप बहुत इजीली इसको लगा पाओगे। सो जस्ट मैं एक फ्लावर ड्रॉ कर रही हूँ पहले, जो कि मैं आपको पहले सिखा चुकी हूँ। गाइज, अगर आपको मेरे क्लासेस अच्छे लगते हैं ना तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी शेयर किया कीजिए, उन लोगों को भी सीखने का मौका मिले। एंड आप लोग भी जब वीडियो देखते हैं ना तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए गाइज, इससे हमें पता चलता है कि आपको क्लासेस पसंद आ रहे हैं और हम और भी ज़्यादा अच्छे से क्लासेस क्रिएट कर पाते हैं। सो गाइज, इस चीज़ का आप ध्यान रखिए, क्योंकि आपको भी हमारा साथ थोड़ा सा देना पड़ेगा, तभी हम ज़्यादा अच्छे से समझ पाएंगे कि आपको क्लियर समझ में आ रहा है या नहीं। सो गाइज, बहुत ही बेसिक से मैं सिखाती हूँ और आप मेरे क्लास वन से देख सकते हैं, आप क्लासेस ले सकते हैं। गाइज, इंस्टाग्राम पे मैं होमवर्क्स चेक नहीं कर पाती हूँ, मैं आपको हर बार बोलती हूँ कि अब क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग मुझे होमवर्क सेंड करने लगे हैं तो मैं अब चेक नहीं कर पाती हूँ। स्टार्टिंग में मैंने जब चैनल ओपन किया था उस टाइम पे मैं होमवर्क चेक किया करती थी, बट अब मैं नहीं चेक कर पाती हूँ गाइज, मेरे लिए पॉसिबल नहीं होता, क्योंकि पहले होमवर्क्स आते थे दस बीस लोगों के, लेकिन अब होमवर्क्स आते हैं पाँच सौ, छः सौ, हज़ार लोगों के, तो मेरे लिए चेक करना पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं हो पाता है, तो मैं वो चेक नहीं कर पाती हूँ। तो प्लीज़ आप उसके लिए शिकायत मत कीजिए, आप खुद से अपना इम्प्रूवमेंट देखिए कि आपके mehndi design में कितना इम्प्रूवमेंट है और आप उसी बेस पे अपने क्लासेस लेते रहें। मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगी गाइज, आप खुद से अपना इम्प्रूवमेंट चेक कीजिए। अगर आपको लगता है कि आपके mehndi design में इम्प्रूवमेंट है तो आप उसी हिसाब से आप क्लासेस को आगे बढ़ा सकते हैं। सो, मैं ये फ्लावर ड्रॉ कर रही हूँ एंड बहुत इजी तरीके से मैंने आपको बताया था फ्लावर वाली क्लास में कि किस तरीके से ड्रॉ करना है। तो आप अगर आप ये मेरा पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो आप वो क्लास में जाके देख सकते हैं कि मैंने ये फ्लावर ड्रॉ करने के लिए बहुत इजी तरीके से बहुत डिटेल में बताया है कि कैसे आपको ड्रॉ करना है। एंड अभी मैं इसमें दूंगी शेड, तो शेडिंग का भी मैंने आपको एक प्रॉपर क्लास ली थी कि शेड किस तरीके से देना है, तो उसमें मैंने बहुत ही स्लोली बहुत डिटेल में समझाया है कि आपको शेड किस तरीके से देना है। तो आप वो वाली क्लास भी ले सकते हो अगर आपको यहाँ शेड करने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप वो वाली क्लास दे देख सकते हो मेरी how to shade in mehndi designs. आपको प्लेलिस्ट में uh, मेरी दो ही प्लेलिस्ट है मेरे चैनल पे, जिसमें एक है mehndi designs और दूसरा है मेहंदी क्लासेस। तो आपको क्लासेस वाले प्लेलिस्ट में सारे क्लासेस मिल जाएंगे, सीजन वन के भी एंड सीजन टू के भी। आप जो भी चाहें वो आप ले सकते हैं। सीजन वन मैंने कंप्लीट कर दिया था ब्राइडल मेहंदी के साथ में, और सीजन टू ये चल ही रहा है, तो आप चाहें तो सीजन टू के क्लासेस ले सकते हैं अगर आप प्रेजेंट में सीख रहे हैं, और अगर आप चाहें तो सीजन वन के क्लासेस भी ले सकते हैं। सो उसमें मैंने आपको शेड करना बताया है। सो, इस तरीके से आप ये फ्लावर ड्रॉ कर लेंगे और इसके बाद मैं कुछ शेप्स बनाऊंगी जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। सो आपको इजी हो जाएगा, मैं कुछ भी नया नहीं बना रही हूँ यहाँ पर जिससे आपको कोई भी प्रॉब्लम हो। जो आप पिछले क्लासेस में सीख रहे हो उसी से मैं आपको डिज़ाइन बनाना बता रही हूँ। तो आप उन क्लासेस को अगर आपने अच्छे से लिया है ना तो आप इस तरीके के डिज़ाइन आराम से बना सकते हैं। सो, आप देख सकते हो मैं ये फिलिंग कर रही हूँ जो कि मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था। सो, आप ये इस तरीके से फिल कर सकते हो। सब कुछ मैं अभी तक जितना मैंने क्लासेस में बताया है वो ही चीज़ें मैं यहाँ पर आपको बना के बता रही हूँ। मैं कुछ भी नया नहीं बना रही हूँ यहाँ पे जिससे कि आपको कोई भी प्रॉब्लम हो। तो आप अगर वो क्लासेस आपने अच्छे से लिए हैं तो आप समझ जाएंगे कि कौन सी चीज़ कैसे बनाई है मैंने। गाइज अगर आप अभी अभी स्टार्ट कर रहे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप क्लास वन से स्टार्ट कीजिए, तो आप पूरा स्टेप बाय स्टेप स्टार्ट करेंगे ना तो आपको ज़्यादा इजी पड़ेगा क्लासेस को लेना। अब एकदम से आप क्लास ट्वेल्व या क्लास थर्टीन पे जाएंगे तो आपको उतना समझ में नहीं आएगा। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगी कि आप क्लास वन से स्टार्ट कीजिए तो आपके लिए बेटर होगा अगर आप मेहंदी सीखना चाहते हैं। तो इस तरीके से देखिए मैंने इसकी आउटलाइन को ना थोड़ा सा मोटा कर दिया है, इससे क्या है हमारा शेप थोड़ा सा हाईलाइट होता है। अभी मैं इसको इसको थोड़ा सा और डिज़ाइन दूंगी, ये भी मैंने आपको क्लासेस में बताया हुआ है ऑलरेडी। सो वो ही चीज़ें बता रही हूँ मैं आपको, सिर्फ उन्हीं चीज़ों से डिज़ाइन कैसे बनाना है मैं आपको ये बता रही हूँ आज के क्लास में कि उन चीज़ों को आप लोग सीखते हो फिर आप कहते हो कि मैम इन चीज़ों को यूज़ कैसे करना है। तो आज के क्लास से आपको क्लियर हो जाएगा कि वो जो शेप्स और फ्लावर्स वगैरह मैंने आपको बताए हैं उनको यूज़ करके आप डिज़ाइन कैसे बना सकते हो। तो इस तरीके से आप डिज़ाइन बना सकते हो, चीज़ों को कनेक्ट कर सकते हो। इस पर मैं स्पेशल क्लास एक और ले दूंगी कि आप कैसे डिज़ाइन को कनेक्ट करना है। अरेबिक में थोड़ा ईजी हो जाता है कनेक्ट करना, वहीं पर अगर हम फुल हैंड मेहंदी लगाते हैं, इंडियन इंटीग्रेट डिज़ाइन लगाते हैं, तो वहाँ पर हम कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, तो वो सब मैं आपको आगे आने वाली क्लासेस में बताऊंगी। तो इसीलिए मैं बार बार बोलती हूँ कि चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो बेल आइकन है उसको हिट ज़रूर कर लेना गाइज, क्योंकि आपको अगर बेल आइकन हिट करोगे तो आपसे कोई भी नोटिफिकेशन मिस नहीं होगा, तो आपको सारे क्लासेस मिलते रहेंगे। तो इतना आप देख रहे हो कि मैंने इतना क्रिएट किया, अभी हम इस डिज़ाइन को आगे कंप्लीट करेंगे। अब सेम चीज़ जो मैंने यहाँ बनाई है ना, वो मैं यहाँ पर भी बना सकती हूँ। तो आप ऐसा भी कर सकते हो, रिपीट भी कर सकते हो आप डिज़ाइन को। सो मैं सेम चीज़ अब इस साइड में बना रही हूँ अपोजिट डायरेक्शन में। अब इसके लिए आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी कि एक ही शेप को आप अलग अलग डायरेक्शन में कैसे बना सकते हो। तो उसके लिए आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस ज़रूर करनी पड़ेगी गाइज, क्योंकि आ, मुझे तो प्रैक्टिस है कि मैं किसी भी डायरेक्शन से बना सकती हूँ शेप को, बट आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस करेंगे ना तो आपके लिए भी इजी हो जाएगा। और मेहंदी जो है ना वो प्रैक्टिस का ही काम है। अगर आप रेगुलर प्रैक्टिस कर रहे हो मेहंदी की तो आप बहुत जल्दी सीख जाओगे, लेकिन अगर आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो, आप मेरे क्लासेस ले लेते हो लेकिन उनकी बाद में प्रैक्टिस नहीं करते हो ना, तो आप में आपकी जो ग्रोथ है ना वो बहुत स्लो होगी गाइज। इसलिए प्रैक्टिस आप जितनी ज़्यादा करोगे उतनी जल्दी आप मेहंदी सीख जाओगे। जितना आप प्रैक्टिस कम करोगे उतना ही आपको टाइम ज़्यादा लगेगा। तो इस चीज़ को आप हमेशा ध्यान रखिए। सो, मैंने ये शेप बना ली है अपोजिट डायरेक्शन में। सी, इसकी भी हम आउटलाइन को थोड़ा सा मोटा कर देते हैं, ठीक है। अभी इसकी आउटर वाली शेप बनाएंगे हम। गाइस अगर आपको और भी अच्छे अच्छे mehndi designs चाहिए तो आप मेरे दूसरे चैनल Spark Shine पे जा सकते हो। Spark Shine पे आपको सिर्फ और सिर्फ डिज़ाइंस मिलेंगे, वहाँ पर क्लासेस नहीं है। वहाँ पर हर तरीके के डिज़ाइंस आपको मिलेंगे, ब्राइडल mehndi designs भी मिलेंगे वहाँ पर, आपको Arabic mehndi designs भी मिलेंगे, शेडेड mehndi designs भी मिलेंगे वहाँ पर, आपको Moroccan mehndi designs, Dubai mehndi designs, Gulf mehndi designs, आपको हर तरीके का मतलब mehndi design वहाँ पर मिलेगा। सो गाइज देखिए इतना करने के बाद हमारा डिज़ाइन इतना हो गया, जबकि अभी तक हमने कुछ भी नहीं किया है। आप देख रहे हो सिर्फ इतनी चीज़ों से ही इतना खूबसूरत डिज़ाइन बन गया। अब इसको हम आगे यहाँ पर कैसे फॉलो कर सकते हैं। अब यहाँ पे ना हम छोटे छोटे कुछ एलिमेंट्स ऐड कर सकते हैं, लाइक इस तरीके से, ठीक है। ये मैंने आपको डिजाइन्स में नहीं बताया है, लेकिन इस टाइप से मैंने आपको ज़रूर बताया है कुछ, तो आप इस तरीके से बना सकते हो। एंड यहाँ पर आप एक और कैरी ऐड कर सकते हो एंड इसमें आप फिलिंग कर सकते हो। सारी फीलिंग्स वही होंगी जो मैंने आपको बताई हैं लास्ट क्लास में। सो, उसी पर बेस्ड है ये mehndi design. आउटलाइंस को मोटा आप ज़रूर कीजिए, क्योंकि अगर आप आउटलाइंस को मोटा नहीं करेंगे ना तो आपकी शेप जो है ना वो हाईलाइट नहीं होगी। आउटलाइंस को आप मोटा करेंगे तो आपकी शेप हाईलाइट होने लगेगी। सो, इस यही वाले एलिमेंट्स हम यहाँ पर भी ऐड कर देंगे।
ठीक है, अभी फिर से हम यही शेप बनाएंगे, बट इस बार हम फिलिंग चेंज कर देंगे। अब इस बार हम फिलिंग इसकी चेंज कर देंगे। तो आप इस तरीके से कर सकते हो, ठीक है। अलग-अलग फीलिंग्स के साथ में आप बनाते हो जब, तो आपकी mehndi design बहुत ही सुंदर लगती है। और आप देख सकते हो ना, देखते ही देखते हमारा एक mehndi design बन के तैयार हो गया। ज़्यादा कुछ किया भी नहीं, जितना मैंने अभी तक आपको क्लास में सिखाया है सिर्फ उन्हीं चीज़ों से। अभी तो सोचो आपका mehndi course कंप्लीट भी नहीं हुआ है और अभी आप अभी से आप इतने सुंदर सुंदर डिज़ाइंस बना सकते हो। सिर्फ इतनी ही चीज़ों को फॉलो करके आप देखो कितने सुंदर सुंदर डिज़ाइंस बना सकते हो, है ना। सी, हमारा mehndi design कंप्लीट हो गया है, Arabic mehndi design. और आप देखो इतने ही क्लासेस से, अभी कुछ ही क्लासेस हुए हैं और आप काफ़ी अच्छा खासा mehndi design बना सकते हो। तो I hope guys कि मेरे क्लासेस से आपको काफ़ी हेल्प मिलती होगी। सो गाइज, आप ना चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और वीडियोस को लाइक ज़रूर किया कीजिए। गाइज, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।